नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Biharinonstopnews में। तो चलिए बिहार की दस प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपके जिले में कोई भी समस्या है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। शिक्षकों के नियोजन के लिए शिक्षा विभाग ने की पहल, नियोजन प्रक्रिया पूरा करने की निर्वाचन आयोग से मांगी इजाजत। बिहार में शिक्षकों के नियोजन की प्रक्रिया जल्द पूरी होगी, इसे लेकर राज्य निर्वाचन आयोग से शिक्षा विभाग ने लंबित प्रक्रिया को पूरा करने की इजाजत मांगी है। निर्वाचन आयोग की तरफ से अब तक अनुमति नहीं मिली है, जिसके कारण शिक्षक नियोजन प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ पा रही है। patna में पत्रकारों से बातचीत के दौरान शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने यह जानकारी दी है। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बताया कि अभी छठे चरण की नियोजन प्रक्रिया चल रही है। निर्वाचन आयोग से इसकी मंजूरी मिलते ही नियोजन प्रक्रिया को पूरा कर लिया जाएगा, जिसके बाद सातवें चरण की नियोजन प्रक्रिया को शुरू किया जाएगा। शिक्षा मंत्री ने अभ्यर्थियों से अपील की है कि वे किसी तरह के भ्रम का शिकार होने से बचे। प्रदेश में चल रहे पंचायत चुनाव के कारण फिलहाल नियोजन प्रक्रिया बाधित हुई है। पंचायत चुनाव को लेकर राज्य में आचार संहिता लागू है। निर्वाचन आयोग से इसकी इजाजत मिलते ही शिक्षकों के नियोजन को पूरा कर लिया जाएगा। बिहार के दो शिक्षकों की गई नौकरी, सरकार ने किया बर्खास्त, फर्जी सर्टिफिकेट पर टीचर बनकर उठा रहे थे वेतन। बिहार के madhubani में फर्जी प्रमाण पत्र पर बहाल दो शिक्षकों का मामला एक बार फिर से प्रकाश में आया है। जिले में दो शिक्षकों की नौकरी चली गई है। फर्जी प्रमाण पत्र के आधार पर ये दोनों शिक्षक की नौकरी करते थे और सरकार से वेतन उठा रहे थे। मामले के खुलासे के बाद दोनों को बर्खास्त करते हुए इसकी सेवा समाप्त कर दी गई है। आरोपी शिक्षकों के विरुद्ध निगरानी अन्वेषण ब्यूरो ने प्राथमिकी भी दर्ज कराई है। इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की जा रही है। निगरानी विभाग के द्वारा थाने में दो शिक्षकों के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। दोनों शिक्षक बेनीपट्टी अनुमंडल के हैं, जिसमें से नमता कुमारी प्राथमिक विद्यालय बेहटा की है, जबकि दूसरे फर्जी शिक्षक किशोर पासवान प्राथमिक विद्यालय डुमरा में कार्यरत है। patna के पुलिस निरीक्षक और जांचकर्ता निगरानी अन्वेषण ब्यूरो के सत्येंद्र राम ने कहा कि किशोर पासवान के मामले में दस्तावेजों के जांच में यह तथ्य प्रकाश में आया है। नियोजित पंचायत शिक्षक किशोर पासवान ने इंटर परीक्षा के फर्जी प्रमाण पत्र को असली रूप में उपयोग कर नौकरी की प्राप्त की है। वहीं शिक्षिका नमता कुमारी ने भी इंटर परीक्षा के अंक प्रमाण पत्र में फर्जीवाड़ा कर फर्जी प्रमाण पत्र को असली रूप में उपयोग कर आपराधिक षड्यंत्र के तहत धोखाधड़ी से नियोजित होकर वेतन प्राप्त किया है।
अब बिहार में घर बैठे मिल जाएगा चरित्र प्रमाण पत्र, अगले महीने से सारी प्रक्रिया ऑनलाइन। चरित्र प्रमाण पत्र यानी कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनाने के लिए अब तक लोगों को एस पी ऑफिस का चक्कर लगाना होता था, लेकिन अब घर बैठे ही आपको चरित्र प्रमाण पत्र मिल सकता है। जी हां, अब चरित्र प्रमाण पत्र लेने की सारी प्रक्रिया ऑनलाइन होने जा रही है। अगले महीने से बिहार में यह व्यवस्था लागू हो जाएगी। चरित्र प्रमाण पत्र के लिए आप घर बैठे ही ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। साथ ही साथ डिजिटल कॉपी भी आपको घर बैठे ही मिल जाएगी। इस नई व्यवस्था से आम लोगों को काफी राहत मिलने की उम्मीद है। चरित्र प्रमाण पत्र जारी करने की व्यवस्था ऑनलाइन किए जाने को लेकर ए डी जी आधुनिकीकरण डॉक्टर कमल किशोर सिंह ने कहा है कि गृह विभाग पिछले ढाई महीने से इसका ट्रायल कर रहा था। अब यह सारी प्रक्रिया जांच और परखी गई है। एक नवंबर से हम पूरे राज्य में चरित्र प्रमाण पत्र ऑनलाइन उपलब्ध कराने की व्यवस्था लागू करने जा रहे हैं। पूरे राज्य में यह लागू होगा और इसके तहत लोगों को ऑनलाइन तरीके से ही कैरेक्टर सर्टिफिकेट मिल जाएगा। बिहार में बिजली संकट गहराया, छोटे शहरों और गांवों में दस घंटे तक बिजली की कटौती। देश में बिजली का उत्पादन जिस तरह से प्रभावित हुआ है उसका असर अब बिहार पर भी दिखने लगा है। बिहार को केंद्रीय कोटे से मिलने वाली बिजली में भारी कटौती हुई है। इसकी वजह से राज्य के छोटे शहरों और ग्रामीण इलाकों में आठ से दस घंटे तक बिजली की कटौती हो रही है। सबसे ज्यादा असर उत्तर बिहार के जिलों पर पड़ा है। दक्षिण बिहार में बिजली कटौती का असर थोड़ा कम है। बिहार को मौजूदा वक्त में पैंसठ सौ मेगावाट बिजली की जरूरत है, जबकि सत्तावन सौ मेगावाट बिजली की आपूर्ति की जा सकी है। बिहार को बत्तीस सौ मेगावाट केंद्रीय कोटे से मिली, जबकि पंद्रह सौ मेगावाट राज्य सरकार ने खुले बाजार से खरीदकर आपूर्ति की है। मंगलवार की शाम से बिजली की खपत में और ज्यादा इजाफा हुआ है। दुर्गा पूजा के कारण डिमांड बढ़कर छह हज़ार मेगावाट से ऊपर चली गई है। बिहार सरकार खुले बाजार से बीस रुपये प्रति यूनिट की दर से एक हज़ार मेगावाट से अधिक बिजली खरीद चुकी है। इसके बावजूद आपूर्ति को पूरा नहीं किया जा सका है। सोमवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा था कि बिहार में किसी भी स्थिति में बिजली आपूर्ति को बहाल रखा जाएगा। इसके लिए हम बाजार से महंगी दरों पर बिजली खरीद रहे हैं, लेकिन इस दावे के बावजूद बिहार में मांग के अनुरूप सप्लाई नहीं हो पा रही है। हालांकि राहत की बात यह है कि उद्योगों पर फिलहाल बिजली संकट का असर नहीं पड़ा है। बिहार इंडस्ट्रीज एसोसिएशन और बिहार चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के मुताबिक राज्य सरकार ने खुले बाजार से अधिक कीमत पर बिजली की खरीदारी कर उद्योगों को दे रही है। बड़ी राहत इस वजह से भी है क्योंकि दुर्गा पूजा की वजह से ज्यादातर इंडस्ट्री बंद है और इसीलिए फिलहाल इस संकट का असर वहां नहीं दिख रहा है।
मां की भक्ति में डूबा patna शहर, दर्शन करने के लिए पूजा पंडालों में लगी श्रद्धालुओं की भीड़। बिहार की राजधानी समेत सभी जिलों में दुर्गा पूजा धूमधाम से मनाया जा रहा है। शहर में जगह जगह पूजा पंडाल सजाए गए हैं। श्रद्धालुओं का भीड़ सुबह से ही माता रानी के दर्शन के लिए मंदिरों और पूजा पंडालों में लगा हुआ है। माता रानी के दर्शन करने के लिए खासकर महिला श्रद्धालुओं का भीड़ अधिक है। महिलाएं मां के चरणों में अपनी मुरादे की मन्नत मांग रही है। साथ ही साथ मां का आशीर्वाद भक्तों पर बना हुआ है। मां की आस्था भक्तों को अपने पास खींच लाई। patna शहर मां की भक्ति में डूबा हुआ है। पंडाल की साज सजावट देखने के लिए श्रद्धालु अपने आप को पंडाल आने से रोक नहीं पा रहे हैं। patna के कंकड़बाग स्थित टेम्पो स्टैंड पर श्री श्री दुर्गा पूजा समिति द्वारा बनाया गया पंडाल में मां की प्रतिमा मन को मोहने वाली है। पंडाल परिसर में गाइडलाइन का पालन करते हुए दर्शन कराया जा रहा है। राज्य के सभी जिलों में खुलेंगे पचास पचास बेड के रक्षा गृह, होम में रहने वाली लड़कियां की जाएंगी शिफ्ट। राज्य के सभी जिलों में लड़कियों के लिए पचास बेड का रक्षा गृह बनाया जाएगा। इसको लेकर समाज कल्याण विभाग ने प्रस्ताव तैयार किया है, जिस पर विभागीय मंत्री के स्तर से सहमति मिल गई है। अब इस प्रस्ताव को सरकार के पास भेजा जाएगा एवं वहां से अनुमति मिलने के बाद दिसंबर से इसको लेकर काम शुरू हो जाएगा। विभाग इस संबंध में जिलों में जमीन चिन्हित करने के लिए सभी डी एम को पत्र भेजा है। पूर्व से patna में एक रक्षा गृह का संचालन हो रहा है। विभाग के अधिकारियों ने बालिका गृह में रहने वाले लड़कियों से बातचीत कर उनसे यह जानने की कोशिश की कि होम में रहने में उन्हें किस तरह की परेशानी हो रही है। वहीं इस परेशानी का समाधान भी जाना। जब लड़कियों ने अपनी परेशानियों से अधिकारियों को अवगत कराया तो उनकी बातों के आधार पर अधिकारियों ने ब्यौरा तैयार कर विभाग को सौंप दिया है, जिसके बाद सभी जिलों में रक्षा गृह शुरू करने का निर्णय लिया गया है। बिहार में दो हज़ार पच्चीस तक सभी घरों में स्मार्ट प्रीपेड मीटर, बिजली बिल समेत कई झंझटों से अब मिलेगी मुक्ति। बिहार में डेढ़ करोड़ से अधिक बिजली उपभोक्ताओं को अब बिजली मीटर के कई झंझटों से मुक्ति मिल जाएगी। दो हज़ार पच्चीस तक बिहार के उपभोक्ताओं का बिजली मीटर स्मार्ट प्रीपेड मीटर में परिवर्तित हो जाएगा, जिसके बाद बिलिंग के लिए मैनुअल रीडिंग, बिल के वितरण और पैसे जमा करने के साथ ही बकाया भुगतान के बाद कनेक्शन कटने की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। बिहार में इस परियोजना के ऊपर करीब ग्यारह हजार एक सौ करोड़ की राशि खर्च की जाएगी। सोमवार को बिहार सरकार ने दो बिजली वितरण कंपनियों को तीन हज़ार तीन सौ तीस करोड़ की वित्तीय सहायता प्रदान करने की अनुमति दे दी है। इस प्रोजेक्ट में पंद्रह प्रतिशत राशि केंद्र के तरफ से दी जानी है। बिजली संकट के बीच आर जे डी की तैयारी, नहीं बुझेगी लालटेन। आगे जानिए पूरी खबर। देश अब तक के सबसे बड़े बिजली संकट से जूझ रहा है। कोयले की कमी के कारण बिजली की सप्लाई प्रभावित हो रही है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार खुद इस बात का ऐलान कर चुके हैं कि किसी भी हालत में बिहार के अंदर पावर कट नहीं होने दिया जाएगा। लेकिन इस दावे के बावजूद बिहार का शायद कोई ही ऐसा शहर होगा जहां हाल के दिनों में लोड शेडिंग नहीं हो रही है। बिजली संकट के बीच खेल जारी है, लेकिन अब आर जे डी ने फैसला किया है कि लालटेन हमेशा जलती रहेगी। दरअसल राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से प्रदेश कार्यालय में छह टन की एक लालटेन लगाने की तैयारी हो रही है। यह लालटेन चौबीसों घंटे जलती रहेगी। इससे पार्टी कार्यालय और रोशन होगा और साथ ही लोगों को यह लालटेन एहसास भी दिलाएगा कि राष्ट्रीय जनता दल का वजूद बिहार की राजनीति में अभी खत्म नहीं हुआ है। राष्ट्रीय जनता दल का चुनाव चिन्ह लालटेन रहा है। लालटेन को लेकर बिहार में अक्सर सियासत भी देखने को मिलती है। आर जे डी के विरोधी अक्सर इस बात को लेकर ताना मारते हैं कि बिहार में लालटेन का युग खत्म हो चुका है, लेकिन अब इसी लालटेन के सहारे आर जे डी एक बार फिर से बड़ा मैसेज देने की तैयारी में है। बिहार बना आतंकियों का पनाहगाह, पाकिस्तानी टेररिस्ट ने kishanganj में बनवा लिया आधार कार्ड, दिल्ली में गिरफ्तारी के बाद खुला राज। क्या बिहार आतंकियों के लिए ऐसी जगह बन गया है जहां उन्हें आराम से आसरा मिल जा रहा है? सोमवार की रात दिल्ली में पकड़े गए पाकिस्तानी आतंकी के पास से जो दस्तावेज मिले हैं उससे ऐसे ही संकेत मिल रहे हैं। पाकिस्तान से आए आतंकी को आराम से बिहार में पनाह मिल गई है। उसने बिहार में ऐसे दस्तावेज भी बना लिए जिससे वह भारतीय नागरिक बन गया। दिल्ली पुलिस ने इसका खुलासा किया है, जिसके बाद बिहार पुलिस सकते में है। दरअसल दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने सोमवार की रात लक्ष्मीनगर इलाके से एक पाकिस्तानी आतंकी को गिरफ्तार किया है। आतंकी मोहम्मद अशरफ पाकिस्तान के पंजाब सूबे के नरोवाल का रहने वाला है। वह पिछले दस सालों से भारत में रह रहा था। दिल्ली पुलिस अशरफ की गिरफ्तारी को बड़ी कामयाबी मान रही है और उससे आतंक के बड़े नेटवर्क के खुलासे की उम्मीद है। पुलिस ने उसे कोर्ट में पेश कर चौदह दिनों के रिमांड पर ले लिया है। बिहार के आई ए एस अधिकारी ने उड़ा दी बी सी सी आई की नींद, रद्द हो रहा था इंटरनेशनल क्रिकेट मैच, बड़ी मुश्किल से माने साहब तो बनी बात। बिहार के एक आई ए एस अधिकारी ने अपनी शादी के लिए भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड से लेकर झारखंड क्रिकेट एसोसिएशन की नींद उड़ा दी थी। हालांकि आई ए एस अधिकारी का कोई कसूर नहीं था, लेकिन उन्होंने ऐसा काम कर दिया कि रांची में दो साल बाद होने जा रहे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच रद्द होने जा रहा था। बड़े मान मनोबल के बाद साहब माने तो झारखंड से लेकर मुंबई तक बैठक क्रिकेट एसोसिएशन के अधिकारियों ने राहत की सांस ली। भारत न्यूजीलैंड के बीच रांची में होने जा रहा क्रिकेट मैच रद्द होते होते बच गया। दरअसल बिहार कैडर के आई ए एस अधिकारी हैं मुकुल कुमार गुप्ता। फिलहाल jehanabad में उप विकास आयुक्त के पद पर तैनात हैं। उनकी शादी अगले महीने यानी कि नवंबर में हो रही है और शादी रांची में होनी है। अपनी शादी के लिए काफी पहले से तैयारी कर रहे मुकुल कुमार गुप्ता ने रांची के रेडिसन ब्लू होटल में अरसे पहले उन्नीस और बीस नवंबर को होटल में चालीस से पैंतालीस कमरों की बुकिंग करा रखी थी। शादी में आने वाले मेहमान इसी होटल में रुकने वाले थे। वहीं दूसरी ओर बी सी सी आई यानी कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने उन्नीस नवंबर को रांची में भारत और न्यूजीलैंड के बीच टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच कराने का फैसला ले रखा था। ये मैच रांची में झारखंड स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में खेला जाना है। कोरोना को देखते हुए बी सी सी आई ने खिलाड़ियों और दूसरे स्पोर्टिंग स्टाफ के लिए विशेष नियम कायदा तय कर रखा है। बी सी सी आई खिलाड़ियों और दूसरे स्पोर्टिंग स्टाफ को बायो बबल में रखती है। ये ऐसा आरक्षित क्षेत्र होता है जहां बाहर से किसी भी व्यक्ति को जाने की इजाज़त नहीं होती है। खिलाड़ियों को भी इस बायो बबल से बाहर निकलने की अनुमति नहीं होती है। बायो बबल से निकलकर खिलाड़ी सीधे ग्राउंड जाते हैं और वापस लौटकर वहीं आते हैं। रेडिसन ब्लू होटल में कमरे खाली नहीं थे। झारखंड क्रिकेट एसोसिएशन ने बी सी सी आई से किसी दूसरे होटल को चुनने का अनुरोध किया, लेकिन बी सी सी आई की टीम ने कहा कि रांची के किसी दूसरे होटल में पचहत्तर कमरों के साथ बायो बबल बनाना संभव नहीं है। ऐसे में या तो Jharkhand cricket association Radisson Blu hotel में पचहत्तर कमरे बुक कराए, वरना रांची में होने वाले मैच रद्द कर दिया जाए। तो आज की सुर्खियों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।